सो now यहाँ पर बहुत बड़ी खबर आ चुकी है भैया। देखिए एक्चुअल में यहाँ पर खबरों पर खबरें हैं और यहाँ पर हमने कल की गिरावट देख ली, फ्राइडे की क्लोजिंग हमने डाउ जोन्स की देख ली कितनी खराब हो चुकी है। इवन यहाँ पर 52 वीक लो के आसपास डाउ वापस आ चुका है ऑलरेडी, लेकिन अब जो जियोपॉलिटिकल टेंशन हुई है इसकी वजह से डाउ 52 वीक लो तोड़ेगा भी और उसके नीचे भी जाएगा। इसके साथ साथ निफ्टी भी अब 17,000 का लेवल आसानी से ब्रेक कर सकता है। जी हाँ, अब इस खबर को थोड़ा सा समझते हैं क्या चल रहा है एक्चुअल में। नाटो कैसे बीच में आ गया भैया, नाटो अब बीच में आ चुका है, सात महीने बाद नाटो का यहाँ पर नाम लिया गया है। तो अभी देखते हैं, तो देखिए 17,314 पर क्लोजिंग है और ज़्यादा ठीक ठाक क्लोजिंग हुई थी हमारे यहाँ, लेकिन अब कल का माहौल जो है बिगड़ चुका है। सत्रह हजार समथिंग है, सत्रह हजार सत्तर के आसपास ओपनिंग होने की संभावना है निफ्टी की Monday के दिन, लेकिन अब आ गई है कुछ मिनटों पहले, कुछ देर आधे घंटे पहले यहाँ पर जो है न्यूज आ चुकी है रशिया यूक्रेन के ऊपर। तो पहले तो हम डाउ जोन्स को समझ लेते हैं। डाउ देखिए ये आसानी से अपना 52 वीक जो है वो तोड़ सकता है। जी हाँ, तोड़ सकता है, क्योंकि वहां पर खबरों पर खबरें हैं। बारह जून, बारह अक्टूबर को यहाँ पर इन्फ्लेशन का डेटा आना है, वो भी यहाँ पर जो है इनके हिसाब से नहीं आएगा, इनके मुताबिक नहीं आने वाला, खराब ही आने वाला है। यानी जो ये सोच रहे होंगे उसके थोड़ा सा ऊपर ही आने वाला है। तो ये गया, ये गया, बाकी वर्ल्ड पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में जो है वो टेंशन फैल जाएगी इसकी वजह से, तो फिर डाउ जो है वो सारे मार्केट्स को जो है वो नीचे ले जाने वाला है। कल की क्लोजिंग हमने देख ली, वो छोड़िए, दो परसेंट की गिरावट ये छोड़ दीजिए। बारह तारीख को इन्फ्लेशन का डेटा है, अभी उसकी टेंशन लगी रहेगी लोगों में, तो वो नीचे जाना है। दूसरी बात, नस्दाक भाई चार परसेंट के आसपास टूट गया था, चार परसेंट के आसपास, three point eighty percent down है। और एस एंड पी जो कि वहां पर एक ओल्डर इकोनॉमी कही जाती है, टू पॉइंट एटी परसेंट डाउन है। अब देखिए निफ्टी में जो है काफी खबरें आ रही हैं, अलग-अलग बातें करी जा रही हैं। क्या बात करी जा रही है देखिए, पहले क्या था मैं आपको बता दूं, नस्दाक सब सौ पॉइंट दूर है अपने 52 वीक लो से, तो वो इजीली तोड़ सकता है। कल आज जो जियोपॉलिटिकल टेंशन आई है वो कल इजीली ब्रेक कर सकता है, ध्यान रखिएगा। तो भैया यहाँ पर ध्यान रखिए, कई कोई कह रहा है सत्रह हज़ार छह सौ जाने वाले, कोई कह रहा है सोलह हज़ार आठ सौ, सबके अपने अपने मायने हैं, सब अपना यहाँ पर तर्क दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअली ये है पिक्चर क्या है। तो भैया पिक्चर ये आ चुकी है। जी हाँ, क्रीमिया जो सबसे इंपॉर्टेंट है रशिया के लिए, जो ब्रिज इतना मन से यहां पर बनाया गया था पुतिन की जी की तरफ से, यहां पर उस ब्रिज को उड़ा दिया है। उसमें नाटो का नाम भी लिया जा रहा है, पता नहीं ये सही बात है या नहीं है। नाटो प्लस रशियन, वो माफ कीजिए यूक्रेनियन फोर्सेस का यहां पर हाथ बताया जा रहा है। अगर यहां पर नाटो का कोई इन्वॉल्वमेंट है तो आप समझ लीजिएगा तबाही। यस, अगर नाटो का इन्वॉल्वमेंट आ गया तो पुतिन पीछे नहीं हटेंगे, फिर उनको एक रीजन मिल जाएगा, एक वैलिड रीजन मिलेगा अटैक करने का, और यहां पर वो अटैक कर देंगे। अब व्लादिमीर पुतिन के लिए ये ब्रिज इंपॉर्टेंट क्यों था ये समझ लो, क्यों इस पर इतना विवाद। क्रीमिया का ब्रिज जब बना था तो इन्होंने खुद ट्रक से जाकर वहां का उद्घाटन किया था। यानी कि ये कुछ 10 किलोमीटर का ब्रिज है, 10 किलोमीटर से या 30 किलोमीटर के आसपास का ब्रिज है, और ये ब्रिज को खुद उन्होंने इनॉग्रेट किया था ट्रक चलाकर, ट्रक से आए थे ये। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनके लिए, ये ट्रक चलाना ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये ये समझिए कि इसके लिए जो इनके प्रति जो एक सहानुभूति दिखाई गई है इस ब्रिज के लिए, ये समझो रशिया के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। तो रशिया इस वक्त चुप नहीं रहने वाली, कल संडे का दिन है, आज बीचों बीच में कुछ ना कुछ तो यहाँ पर जो है बड़ा होने वाला है, तो इस पर नजर रही। जियोपॉलिटिकल टेंशन जो है वो बढ़ गए हैं बहुत ज़्यादा, और बाइडेन कह रहे हैं एटॉमिक हमला तो होना तय है, उन्होंने अब खुद मान भी लिया है। साथ ही साथ ये बाइडेन जो है भैया ये कुछ नहीं जानते, ये अब तक के अगर कहें अब तक के इतिहास है अमेरिका का सबसे कमजोर प्रेसिडेंट शायद यही है। ये कुछ नहीं कर सकते, इनके राजकाज में कुछ नहीं हुआ, एक्चुअल में ये कुछ रोक ही नहीं पाए। इससे बढ़िया इनके ट्रंप थे जो कि एक झटके में वॉर को सुलटा सकते थे। वाकई में ये वो बंदा वाकई में टैलेंटेड था, ये इनके हाथों कुछ भी नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, इन्होंने सब कबाड़ा करके रख दिया है। तो ना तो इनसे रोका गया है कुछ, ना इनसे कुछ किया जा रहा है, सिर्फ भड़काओ, no no no, don't don't don't, बस ये स्पीच में बस यही कुछ है वर्ड्स जो कि ये बोलते रहते हैं। तो समझाना वमझाना कुछ है नहीं, हथियार भेजा भेज लगे हैं, तो इससे प्रॉब्लम्स बढ़ रही है। अब कितना एक तरीके से कितना प्रेशर झेलेगा रशिया बाकी देशों का, कभी ना कभी तो वो गुस्सा फूटेगी। अब वो वक्त आ गया, क्रीमिया का ब्रिज उड़ा दिया, इन्होंने गलती करी है। तो भैया इसके ऊपर क्या अपडेट आती है, लगातार यहाँ पर जो है न्यूज़ लेते रहिए, और जो शॉर्ट करके गया होगा भाई आपका तो थम्स अप है आपको भाई, अगर आप शॉर्टर हैं या पुट लेके गए हो देन यू आर मतलब आउटस्टैंडिंग, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर निफ्टी का चार्ट एक्चुअल में बिगड़ चुका है, क्योंकि ये आपकी ऑरेंज लाइन जो है वो आपकी एक एवरेज लाइन है, निफ्टी इसको क्रॉस नहीं कर पाया और ये अब नीचे जाना है, और देखते हैं क्या होता है। लेकिन जो डोमेस्टिक जो कंपनीज हैं उन पर ज़्यादा नज़र रखिए, क्योंकि डोमेस्टिकली ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है, स्टॉक्स में गिरावट हो सकती है, बट यहाँ पर जो है एक थीम जो है डोमेस्टिक वो प्ले तो रहेगी। तो उम्मीद है आप पूरी बात को समझ गए होंगे। इधर नॉर्थ कोरिया, उधर रशिया, यूक्रेन, और भाई विवाद बढ़ता जा रहा है एक तरीके से, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिक्कतें बढ़ रही हैं, तो इसको नज़र में रखनी है। आज से लेकर कल तक जो है वो आपको न्यूज़ जो है वो आपको अपडेट मिलती रहेगी, आप उसको समझते रहिए। तो अगर आपको इस वीडियो कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब बीच में जाए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।